नेक्स्ट टॉपिक अपना आता है advantages of auditing. देखो एडवांटेजेस क्या होते हैं कि ऑडिट करने से क्या फ़ायदा होगा। अभी तो हमने फीचर समझे, प्रिंसिपल समझे, अब है एडवांटेजेस, फ़ायदा, बेनिफिट, कि ऑडिट अगर हम करेंगे तो क्या-क्या बेनिफिट होंगे। ठीक है, अभी हम थोड़ा और फास्ट पढ़ेंगे। एश्योरेंस मिल जाएगी ऑनर्स को, एश्योरेंस के वो, वो शांति से हो जाएँगे, भाई चलो ऑडिट हो गया, ऑडिटर ने बता दिया कि सब कुछ ढंग से चल रहा है, तो अब हम शांत हो गए। ठीक है, उनको एक एश्योरेंस मिल जाएगी। One of the biggest advantages of auditing is that offers assurance to the owner, investor, shareholder about the accuracy of their books of account. They will satisfy with the working of their various department and overall efficiency and profitability of their business operations. ठीक है, वो सेटिस्फाई हो जाएँगे कि सब कुछ ठीक चल रहा है। एरर एंड फ्रॉड, ऑडिट आप करवाते हैं तो आपको एरर और फ्रॉड मिल जाएँगे कि कहाँ एरर है कहाँ फ्रॉड है, आपको पता चल जाएगा। उससे क्या होगा, उससे फिर आप ऐसी मैनेजमेंट क्या करेगा, ऐसी टेक्निक लगाएगा या फिर जो फ्रॉड कर रहा है उन बंदों को निकाल देगा। वो जहाँ जहाँ गलती होने का चांस है वो, वो चीज़ें वो बंद करवा देगा। ठीक है, देखिए क्या लिखा है, an error is something that is done without intention to fraud the company. इसने एरर ही बता दिया, एरर बता दिया और फ्रॉड भी बता दिया। अब करना क्या है इसमें, so auditing help minimise the risk. Auditors क्या होगा, एरर का और फ्रॉड का रिस्क कम हो जाएगा। ठीक है, अच्छा पूरा पढ़ लेते हैं चलो। In, uh, minimise the error and fraud in the in our book of account but does not eliminate the risk entirely. मैं बार बार ये बता रहा हूँ कि ऑडिटर हंड्रेड परसेंट, ऑडिट हंड्रेड परसेंट आपको गारंटी नहीं देता कि सब कुछ सही है गलत है। वहाँ पे कहीं ना कहीं चूक रह सकती है, वो भी चिंता मत करो, हम आगे डिस्कस करेंगे कैसे। बट अभी ये मान के चलो, अपने दिमाग में रखना कि ऑडिट कभी भी हंड्रेड परसेंट गारंटी नहीं देता कि हर चीज़ ट्रू एंड फेयर है या फिर हर चीज़ सही है। ठीक है, there is always a chance that error may go to unnoticed and fraud is very cleverly hidden, uh, so may undetected. देखो बहुत अच्छी लाइन लिखी है।
हमेशा ये चांस बना रहेगा कि कोई ना कोई गलती ऐसी है जो हम नोटिस ही ना कर पाए, या फिर फ्रॉड इस तरीके से किया गया है, देखो कितना क्लेवर, इतने समझदारी से फ्रॉड किया गया है, कहीं हम उसे डिटेक्ट ही ना कर पाए। ठीक है, चलो नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं इसका। इंडिपेंडेंट व्यू पॉइंट advantages क्या होती है। अब बुक्स ऑफ अकाउंट कंपनी की, या फिर कंपनी ऐसा काम जो भी काम कर रही है, हो सकता है कि वो कंपनी अपने हिसाब से सही कर रही हो, लेकिन कुछ गलतियाँ ऐसी कर रही हो जो उस कंपनी को भी ना पता हो। तो ऑडिट करने से क्या होता है, एक तीसरे बंदे का एक व्यू पॉइंट मिल जाता है कि ये चीज़ वो सही कर रही है, ये चीज़ वो गलत कर रही है। जैसा आप क्या करते हो, कई बार आप लोग टेस्ट करते हो अपने घर पे, पेपर सॉल्व करते हो या कोई क्वेश्चन सॉल्व करते हो, तो अपने क्या बोलते हो कि यार जरा एक बार तू चेक करके देखियो मैंने सही किया कि नहीं किया। आपने तो वो चीज़ कर ली, लेकिन क्या करते हो आप, सामने वाले का व्यू लेते हो ना कि यार एक बार तू चेक करके देख कि मैंने चीज़ें सही की हैं, मेरा आंसर सही है या नहीं। तो एक इंडिपेंडेंट, एक थर्ड पार्टी की तरह से उसकी निगाहों से आप देखते हो कि सही चीज़ करी है कि नहीं करी। जैसे क्या लिखा है, an external auditor will closely inspect the books of the books and completely true and fair in his opinion as he has no hidden, तो, uh, नो हिडन एजेंडा। तो एक्सटर्नल ऑडिटर, एक्सटर्नल ऑडिटर क्या होता है, जो ऑडिट करता है स्टैट्यूटरी ऑडिट। अभी हम ये भी समझेंगे स्टैट्यूटरी ऑडिट होता क्या है। एक होता है इंटरनल ऑडिटर, एक होता है एक्सटर्नल ऑडिटर। ठीक है, जो कंपनीज एक्ट के हिसाब से कंपलसरी ऑडिट करवाना होता है वो ऑडिटर कौन सा होता है, स्टैट्यूटरी ऑडिट। तो ये बोल रहा है कि जो बाहर का बंदा है, जो एक्सटर्नल ऑडिटर है, वो ऑडिट ऐसे करेगा ना जैसे उसका कोई लेना देना ही नहीं है, तो वो सारी चीज़ें सही बताएगा आपको, आपके कंपनी के बारे में सब कुछ सही इन्फॉर्मेशन देगा। बस इतना ही बता रखा है, एक इंडिपेंडेंट व्यू पॉइंट आपको मिल जाता है। ठीक है, fourth point, moral check. Audit करने से क्या होता है, आपको अपनी ऑर्गेनाइजेशन में जो एम्प्लॉयज़ होते हैं, जो काम होता है, जो प्रोसेस होता है, उसका एक मोरालिटी चेक भी मिल जाता है। सर ये मोरालिटी चेक क्या होता है? मोरालिटी चेक मतलब कि उसमें जो एम्प्लॉयज़ हैं, जो लोग हैं, वो सब कुछ, सब लोग ईमानदारी से काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे। ऐसा तो नहीं है एम्प्लॉय पूरी स्टेशनरी उठा के भाग लेता है, या कुछ चोरी कर रहा है, या फिर कुछ अनएथिकल काम कर रहा है। वो चीज़ें भी आपकी निकल के आ जाती हैं ऑडिट करने पे। ठीक है, चलो पढ़ते हैं। One of the other advantages of auditing is that the staff and worker, देखो लिखा हुआ है, इसने यही पॉइंट डाला हुआ है जो अभी हमने डिस्कस किया। Staff and worker of the company do not try to steal, ऐसी कोशिश, चोरी की कोशिश ना करें, फ्रॉड करने की कोशिश ना करें। ठीक है, Any irregularity can be identified during the such audit and they will be caught eventually. अगर उन्होंने ऐसा कुछ किया है, कोई अजीब सी हरकत की है, सेल्स हो रही है हर महीने, मान लो आपका दस यूनिट बिक रही हैं, आपकी दस, मान लो दस कुर्सियाँ बिक रही हैं, लेकिन एक महीने में क्या हुआ, आपकी पच्चीस कुर्सियाँ बिक गई, है ना। कोई वो रेगुलर चीज़ तो है नहीं, रेगुलर तो दस ही बिकती हैं, तो एकदम से पच्चीस कैसे बिक गई? हो सकता है किसी ने कुछ घपला करके दिखाया हो, ठीक है। तो वो चीज़ें भी आपका बाहर आ जाती है, मॉरल बाहर आ जाता है लोगों का, यानी चोरी वोरी ना करे वो, वो सब भी आपके झूठ ना बोले, चोरी ना हो, वो चीज़ें भी आपकी ऑडिट करने से बाहर आ जाती हैं। स्टेक होल्डर का कॉन्फिडेंस बढ़ जाता है। स्टेक होल्डर कौन से होते हैं, हमने पहले क्लास में डिस्कस किया था। कंपनी से, ऑर्गेनाइजेशन से जो भी लोग रिलेटेड हैं, डायरेक्टली रिलेटेड हैं, उन सबको क्या बोलते हैं, स्टेक होल्डर। जैसे शेयर होल्डर, ये भी स्टेक होल्डर होता है। आ, क्या बोलते हैं, मैनेजमेंट, वो भी स्टेक होल्डर होता है। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर भी स्टेक होल्डर होता है। एम्प्लॉय भी एक तरह से स्टेक होल्डर होते हैं, कंपनी में काम करते हैं ना, तो वो भी कंपनी से रिलेटेड हुए ना। एम्प्लॉय भी, इन्वेस्टर भी स्टेक होल्डर होते हैं। गवर्नमेंट भी एक स्टेक होल्डर होती है। सर गवर्नमेंट कैसे कंपनी से रिलेटेड है डायरेक्टली? वो इसलिए गवर्नमेंट को कंपनी से टैक्स जाता है ना, तो वो भी कंपनी से डायरेक्टली रिलेटेड है, ठीक है। तो उनका कॉन्फिडेंस भी बढ़ जाता है जब ऑडिट हो जाता है। देखो, after auditing stake holder like creditor, investor, bank, debenture holder, ये, ये सब कुछ वही शेयर होल्डर वगैरह में आ जाते हैं आपके। रिलाय, भरोसा करते हैं आपके बुक्स ऑफ अकाउंट्स पे, और उनका कॉन्फिडेंस बढ़ जाता है, ठीक है। तो हमारे <coughs> ये पाँच पॉइंट हो गए। अब जान लेते हैं लिमिटेशंस। अब यार देखो, कमियां भी होती हैं ऑडिट की। कमियां क्या हैं? तीन कमियां हैं मेनली जो आपके कोर्स में दी गई हैं। Cost factor, time factor, inclusive evidence. Cost factor क्या होता है कि ऑडिट करवाने में यार खर्चा तो आता है ना, हवा में तो होगा नहीं। आपको अपनी चीज़ें चेक करवानी है, बिजनेस धंधा चेक करवाना है, उसमें बुक्स चेक करवानी है, तो उसमें खर्चा तो लगेगा। तो ऑडिट में खर्चा लगता है, थोड़ी कॉस्ट लगती है, ठीक है। सेकंड पॉइंट, टाइम फैक्टर। अब ऑडिट करवाने की वजह से टाइम भी जाता है, टाइम भी खर्च होता है। ऐसा नहीं है कि ऑडिट उसने एक दिन में ही या दस मिनट में देख के आपको बता दिया, उसकी वजह से उसका भी टाइम जाता है और आपका भी टाइम जाता है, ठीक है। ऑडिट की वजह से टाइम इतना लग जाता है कि, अच्छा इसमें एक और पॉइंट है कि आप हंड्रेड परसेंट चीज़ें तो चेक करते नहीं हो। ऑडिटर के एंगल से आप देखोगे, ऑडिट को, ऑडिटर को ना एक टाइम होता है कि आपको दो महीने में चेक करना है चीज़ें।
मान लो एक बहुत बड़ी कंपनी है, ठीक है, उसकी रोज़ की दस हज़ार लाखों लाखों ट्रांजैक्शन हो रही है, क्या आप एक एक ट्रांजैक्शन चेक कर पाओगे? एक एक ट्रांजैक्शन चेक करोगे तो एक साल का डाटा चेक करने में आपको बीस साल लग जाएंगे। तो उसके पास भी, ऑडिटर के पास भी थोड़ी सी समय की कमी होती है, तो उसे अपनी जजमेंट लगाना पड़ता है, अलग तरीके से ऑडिट करना पड़ता है, बीच बीच में सैंपल निकाल कर देखना होता है कि ये चीज़ सही है कि नहीं है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ऑडिट में भी, ऑडिट में क्या होता है, टाइम की कमी होती है, हंड्रेड परसेंट अगर उसे चेक करना है तो। तीसरा है इंक्लूसिव एविडेंस। इंक्लूसिव एविडेंस का कहने का मतलब इस पॉइंट में ये है कि एविडेंस ऐसे भी हो सकते हैं कि आप पूरी तरह गलती पकड़ ही ना पाओ, पूरी तरह गलती पकड़ ही ना पाओ उसकी, ऐसे एविडेंस भी आपको मिल सकते हैं। ऐसे बिल भी हो सकते हैं, हो सकता है आपको देखने में तो बिल्कुल सही लगे बट वो कोई फेक, फेक बिल बना रखा हो, ठीक है, लेकिन आपको देखने में तो सही लग रहा है वो। जैसे मान लो बिल थे वन टू टेन, ठीक है, अब बिल नंबर क्या था, बिल नंबर जो नाइन था ना वो कैंसिल हो गया, ठीक है, बट अकाउंटेंट ने क्या किया, अकाउंटेंट ने कहा कि दे ये नौ नंबर का बिल ना मैं ही इशू कर देता हूँ, या कंपनी ने खुद ही दिखा दिया कि हमारी सेल हुई है, एक्स्ट्रा सेल दिखा दी। एक्स्ट्रा सेल दिखाने के भी अपने रीज़न होते हैं, हमने पढ़े थे एरर और फ्रॉड में, ठीक है, जबकि ये बिल तो था कैंसिल, लेकिन उसने क्या करा, एक फेक दिखा दिया। अब बिल तो है ही, बिल वही नौ नंबर वाला ही है, उसमें सारी डिटेल आएंगी, बट ये गलत है। कुछ ऐसे एविडेंस होंगे जो आपको आ, आ, इस तरीके से बनेंगे, आप उसे गलतियां नहीं निकाल पाओगे, ठीक है। चलो अब पढ़ लेते हैं एक बार इसको जल्दी से। A very, uh, a very thorough and detailed audit would be costly, costly affair, would be a costly affair. It is not cost effective, so the auditor has to limit their scope of his audit and use techniques like sampling and test checking. देखो ऑडिटर में क्या होता है ना, डिटेल ऑडिट करने के लिए ऑडिटर के पैसे भी लगेंगे भाई, तो अगर सामने वाली पार्टी ऑडिट को, ऑडिटर को कम पैसा दे रही है, कॉस्ट इफेक्टिव बनाना चाहती है, तो ऑडिटर भी क्या करेगा, ऑडिटर उतना समय थोड़ी देगा उसमें, वो भी अपना जो स्कोप है ऑडिट करने का वो भी उसको शॉर्ट कर देगा, जल्दी से कर देगा, सैंपल बेसिस पे कर देगा। हज़ार बिल हैं तो बीच बीच में से दस दस के बाद या फिर पचास पचास के बाद दो चार बिल देख लेगा कि हाँ सब कुछ ठीक है। सेल्स के हज़ार बिल हैं तो क्या करेगा, हज़ार के हज़ार चेक नहीं करेगा, दो चार, आ, पहले दस, दस बिलों में से दो चार चेक कर लेगा, फिर अगले दस बिलों में से दो चार चेक कर लेगा, कुछ जीएसटी वाला चेक कर लेगा, कुछ बिना जीएसटी वाले कर लेगा, ठीक है। तो वो सैम्पलिंग लगा देगा या फिर टेस्ट चेकिंग लगा देगा, टेस्ट बेस पे कर लेगा। टेस्ट बेस क्या होता है, टेस्ट बेस चेकिंग वो होती है कि कोई सिस्टम है बिलिंग का, उस सिस्टम के अकॉर्डिंग वो क्या करेगा कि बिलिंग का सिस्टम देख लेगा कि बिलिंग का सिस्टम कैसे है, एक सॉफ्टवेयर है, उस सॉफ्टवेयर को ही वो चेक कर लेगा कि ये सॉफ्टवेयर सही से बिल बनाता है कि नहीं बनाता, बस, यानी उस सिस्टम को ही चेक कर लेना, तो वो क्या हो गया हमारा टेस्ट चेकिंग। दूसरा time factor, auditor generally work on very specific timeline, sometime this is due to stationary statutory requirement, this means it has to audit whole year accounting in few weeks, यानी उसको पूरे साल की अकाउंटिंग कुछ हफ्तों में करनी पड़ जाती है, अकाउंटिंग चेक करनी पड़ जाती है कुछ हफ्तों में, ठीक है, तो उसके पास टाइम की कमी होती है, तो ये भी एक लिमिटेशन हुआ। तीसरा, inclusive inconclusive evidence, generally the audit evidence the auditor collects persuasive, हमने पढ़ा था ना परसुएसिव और कंक्लूसिव एविडेंस, जनरली ऑडिट में परसुएसिव नेचर के ऑडिट होते हैं, एविडेंस होते हैं जो कि हंड्रेड परसेंट प्रूफ हमें नहीं दे पाते। उसकी वजह से क्या होता है कि हम भी हंड्रेड परसेंट श्योरिटी नहीं बता पाते कि हर चीज़, हर एक एक चीज़ सही है या नहीं। तो ये होगी आपकी तीन लिमिटेशंस। आगे हमारे पास क्या है, टेक्निक। चलो आई थिंक आज के लिए बहुत हो गया, नहीं तो क्लास लंबी हो जाएगी। तो हम टेक्निक्स और टाइप ऑफ ऑडिट हम ये नेक्स्ट क्लास में करेंगे। तो दोस्तों आपको क्या करना, आज का कंटेंट थोड़ा कल से हैवी है तो पढ़ के आना ज़रूर। बेसिक पॉइंट होते क्या हैं, सबके पॉइंट एक बार एक बार रीड करके ज़रूर आना। बस आपको रीड करना है, बहुत ज़्यादा घुसना नहीं है, ठीक है। आप रीड भी कर लेंगे, जितना मैंने बताया उतना बहुत है आपके लिए। तो फिर एक बार पढ़ के आना। थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।